इस वक्त आप आराम से बैठ कर इस वीडियो को देख रही हैं, मगर मैं आपको कहूँ, आज जिस जगहा पर आप अभी बैठे हो, वो जमीन आज से करोणों साल पहले साठे आठ हजार डिगरी के तापमान से उबल रही थी, या जिस जगहा पर आप बैठे हैं, वो जगहा ल आखों सालों तक बर्व से ढकी होई थी, ये दोनों बातें सचे हैं, इस 15 मिनट की वीडियो के अंदर आप प्रिथवी के 450 करोड साल के सफर को देखने वाले हैं, जिस जगहा आज हमारा सोरे मंडल है, वहाँ विभिन प्रकार की गैस और धूल के बादल हुआ करते थे, वैज्यानकों के मताबिक इन धूल के बादलों से दूर एक तारा हुआ करता था, वक्त के साथ साथ उस तारे की उर्जा कम होने लगी, जिसके कारण उसके अंदर ए उलकापिंड और पत्थरों में परिवर्तित हो चुके थे, और इसी दबाव की वजह से इन बादलों में स्थित रेडियो एक्टिव पदार्थ ने ग्रैविटी का निर्मान किया, इस ग्रैविटी के कारण बीच में हाइडरोजन और हिलियम एकठा होने लगे, बीच के इ की विशाल विस्फोड हुआ, और इसी विस्फोड के कारण हमारे सूरज का जन्म हुआ अंत्रिक्ष में फैले एस्टोड यानि शुद्र ग्रहों में भारी वजन की वजह से सूरज के करीब आकर सूरज की प्रक्रीमा करने लगे धीरे धीरे इनी एस्टोड में भारी टक्राव हुआ, जिसके फलसव रूप, मरकरी, विनस, अर्थ और मार्स जैसे ग्रहों का निर्मान हुआ वैज्यानिकों के मताबिक उस वक्त प्रिथ्वी और मार्स यानि मंगल ग्रह के बीच थिया नामक ग्रह सूरज की प्रक्रीमा किया करता था पृत्वी पर ग्रैविची होने की वज़ा से सूरज की प्रक्रीमा करने वाले एस्ट्रोयड अब पृत्वी की प्रक्रीमा करने लगे और धीरे धीरे करोडों खालों तक ये प्रित्वी पर गिरते रहे और ऐसी घटना हमारे पडोसी ग्रह थीया पर भी हो रही थी जिसके कारण थिया प्रिथ्वी के और करीब आने लगा और आगर प्रिथ्वी से टक्राया इस भयंकर टक्राव की वज़ा से प्रिथ्वी के हिस्से कणों के रूप में अंतरिक्ष में फैल गए और एक रिंग्स किता रहा प्रिथ्वी की प्रक्रीमा करने लगे इनी परिकर्मा करते हुए कणों में टकराब होने लगा जिसके कारण हमारे चांद का निर्मान हुआ उस वक्त प्रिथवी पर सिर्फ एक ही सम्मोद्र हुआ करता था और वो था 1900 डिग्री सेल्सियस की तापमान पर उबलते हुए लावे का उबल रही थी वो सारी चीजें जिसे आज आप अलग-अलग नाम से जानते हैं वक्त के साथ साथ प्रिथवी धीरे-धीरे ठंडी हो रही थी जिसके कारण प्रिथवी के भारी तत्व जैसे धातू और रेडियू एक्ट्यू पदार्थ प्रिथवी के केंदर में जाकर इकठा हो गए और हलके पदार्थ प्रिथवी की सतहा पर आ गए लाखों सालों तक प्रिथवी पर उलका पिंडों की बरसाथ हुई और इन गिरते हुए उलका पिंडों में जमा था नमक, मिनरल्स और पानी करोडों सालों तक इन उलका पिंडों की बरसात होती रही और धीरे धीरे प्रित्वी की उपरी सताहा पानी से ढखने लगी वैज्यानकों के मताबिक यही वो वक्त था जब दूर गहरे पानी के अंदर निकलते ज्वाला मुख्यों से पहली बार सुक्ष्म जीवों का निर्मान हुआ लाकों सालों बाद एक वक्त ऐसा आया जब प्रित्वी की पूरी सताहा पानी से ढख चुकी थी हमारी प्रित्वी के सबसे अंदर का कोर रेडियो एक्टिव पदात से बने होने की वज़े से हर दम गर्म होता रहता है लेकिन जब भी प्रित्वी की ओपनी जमीन ठंडी हो जाती है तब प्रित्वी के अंदर की गर्मी बाहर नहीं निकल पाती जिसके कारण ज्वाला मुख्यों का निर्मान होता है और उस वक्त कुछ ऐसा ही हुआ पानी से ठकी हुई पृत्वी पर हजारों की दादात में ज्वाला मुख्यों निकलने लगे और आने वाले लाखों सालों तक इन ज्वाला मुख्यों का निकलना जारी रहा जिससे पानी के उपर जमीन का निर्मान हो रहा था इस वक्त भी पृत्वी पर वातावर्ण ना होने की वज़ा से अंतरिक्ष से उल्का पिंडों की बरसाथ हो रही थी आज से लगभग 300 करोड साल पहले पृत्वी पर ऐसा वक्त आया जब पृत्वी का वातावर्ण लगभग स्थिर होने लगा था जुआला मुखी निकलने धीरे हो गए थे और पृत्वी का एक दिन 12 घंडे का हुआ करता था साल बिठते गए और धीरे धीरे ये सुक्ष्म जीव विक्सित होते गए और समुहों में रहने लगए आज से लगभग 250 करोड साल पहले पहली बार पृत्वी पर ऐसे जीवों का निर्मान हुआ जो जीने के लिए ये पाने के अंदर के मिनरल्स यानि खनिज पदार्थ और धूप का इस्तेमाल करते थे और मलत्यात के रूप में ऑक्सीजन बाहर निकालते थे इस वक्त तक पृत्वी पर जादातर ज्वाला मुखी निकलने बंद हो चुके थे और इन माइक्रो बैक्टिरियास की वजह से वाता वरण में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ रही थी वाता वरण में ऑक्सीजन बढ़ने की वजह से पृत्वी का वायू मंडल बनना शुरू हुआ और आने वाले हजारों सालों तक वाता वरण में ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ती रही जिसकी वज़ा से प्रिथ्वी के जादातर हिस्सों में ये सोक्षम जीव फैल गए हजारों सालों बाद एक वक्त ऐसा आया जब प्रिथ्वी में जादा ओक्सिजन बढ़ने के कारण ये सोक्षम जीव मरने शुरू हो गए उस वक्त तक पृथ्वी का वातावरन धंडा होने के साथ साथ ओक्षिजन से भी भर चुका था जिसके कारण जमीन और वातावरन में स्थित आईरन यानि लोहे के मिंडरल्स, पानी में स्थित ओक्षिजन से रियक्ट होने लगे और एक वक्त ऐसा आया जब प्रिथवी की जमीन आज के मार्स के जैसे लाल हो चुकी थी वक्त बीतने के साथ साथ धर्ती की टेक्टोनिक प्लेट्स में दरार होने लगी जिसके कारण प्रिथवी के अंदर का लावा जमीन कीता रहा कई लाकों सालों तक खुला उबलता रहा और यही वो कारण था जिसके कारण प्रिथवी के वातावरण में कार्मन डाइक्साइट की मात्रा बहुत बढ़ गई और प्रित्वी पर एसिड की वर्षा शुरू हो गई एसिड रेन की वज़ा से प्रित्वी का तापमान घटने लगा और तापमान इतना घटा कि प्रित्वी के उपर स्थित पानी बर्फ में परिवर्तित होने लगा प्रित्वी पर पहली बार भयंकर आई से जाया इस वक्त पूरी पृत्वी सफेद बर्फ से ढख चुकी थी आप तोर पर जब धर्ती पर सूरज की किरणे गिरती हैं तब जमीन उन किरणों को सोख लिती है मगर क्योंकि पूरी पृत्वी बर्फ से ढख चुकी थी और क्योंकि बर्फ सफेद और चमकिली होती है जिसके कारण सूरच की किरने धर्ती पर गिरने के बाद वापस चली जाती थी इसी कारण से प्रि्थवी कई लाखों सालों तक बर्फ से ठकी रही मगर फिर से प्रिथवी के अंदर सिद गर्मी जौला मुखी के रूप में निकलना शुरू हो गई और इन ज्वाला मुख्यों से निकलने वाली गर्मी ने पर्फ को पिगलाना शुरू कर दिया इसी बीच प्रिथ्वी की गहराई में बचे कुछ सुक्ष्म जीव धीरे धीरे बदल रहे थे और अब वो ओक्सिजन को अपने शरीर को बड़ा और जटिल बनाने के लिए इस्तेमाल करने लगे थे इस बीच पानी में अलग से भी छोटे समुद्री पोधे निकलने शुरू हो चुके थे बाहर जैसे जैसे ज्वाला मुख्री निकल रहे थे वैसे वैसे वातावरण कार्बन टैक्सराइड की वज़ा से गर्म हो रहा था वक्त के साथ साथ बर्फ तो पिगलने लगी मगर धर्ती पर फिर से एसिड की वर्षा शुरू हो गई जिसके कारण फिर पित्वी ठंडी होने लगी और फिर पित्वी की जादतर सताह बर्फ से ढग गई ऐसा बार बार कई हजारों सालों तक होता रहा और इसी कारण से अब समुद्री जीव धीरे धीरे वातावरण के हिसाब से विक्सित हो रहे थे इस बिच कई सारे जीव और समुद्री जंगल्स विलूप्त हो गए मगर जो बच गए वो धीरे धीरे पित्वी के बदलते ताफमान के हिसाब से ढलते गए और अब हजारों सालों बाद समुद्री पेड बर्फ की वज़ा से पूरी तरह से मरते या सूखते नहीं थे अब सूख्षम जीव समुद्री जीवे बन चुके थे जब फिर से ज्वाला मुख्यों ने प्रित्वी की बर्फ को पिगलाना शुरू किया तब ये समुद्री पेड जल्दी विक्सित होकर फैल गए धीरे धीरे वातावरण में ओक्सिजन की मात्रा बढ़ने लगी और प्रित्वी पर होने वाली एसिड की वर्षात कम होने लगी वातावरण में ओक्सिजन आने की वज़ा से प्रित्वी की ओजोन लेयर्ज मोटी होने लगी और आज से लगवग 47 करोड साल पहले पृत्वी की उपरी सताह पर पहली बार मोसोस नामक प्लांट पोधे और पेड उगना शुरू हुए एक वक्त ऐसा आया जब जमीन के पेडों की लंबाई लगवग 80-100 फीट जितनी या आज की 5-6 मंजिला बिल्डिंग जितनी उची हो चुकी थी ये वो वक्त था जब समुद्री जानवर समुद्र से बाहर निकल रहे थे और जमीनी जानवरों में परिवर्तित हो रहे थे धर्ती की जादातर जमीन एक जगह एकठी हो चुकी थी जिसे आज हम पैंजिया महाद्वीव के नाम से जानते हैं प्रित्वी का वातावरण और तापमान लगभग स्थिर हो चुका था और अब करीब 21-23 घंटे का दिन हुआ करता था अब समुद्री जीव पानी से बाहर रहने लगे थे और वातावरण के हिसाब से उनके शरीर का रंग रूप बदल रहा था धीरे धीरे ये जमीनी जानवर डाइनोसोर्ज में परिवर्तित हो गए जिन डाइनोसोर्ज ने पेड़ पोधी खाने शुरू कर दिये उनका शरीर लंबा और विशाल रूप से विक्सित होने लगा कुछ डाइनोसोर्ज शिकार किया करते थी इसके कारण वे छोटे और तेज होते चले गए प्रित्वी की उपरी जमीन एक जगह एकठी होने के कारण जादातर जमीन रिगिस्तान और बंजर हो चुकी थी जादातर जंगल समुद्र के करीब हुआ करते थे जिसमें डाइनोसोर्ज रहा करते थे आज से लगभग 20 करोड साल पहले पैंजिया महाद्वीब टूपना शुरू हो गया पैंजिया के विभाजित होने की वज़ा से प्रिथवी की जादातर उपनी जमीन पानी के संपर्क में आने लगी जिसके फलसवरूप प्रिथवी पर हर्याली बढ़ती गई जिस वज़ा से डाइनोसोर्ज और ज्यादा विभिन और विशाल होते चले गए डाइनोसोर्ज ने आने वारी लगभग 20-30 करोड सालों तक प्रिथवी पर राज किया उस वक्त डाइनोसोर्ज समुद्र से लेकर जमीन और आस्मान तक पूरी प्रिथवी पर राज किया करते थे इस दोरान अफरीका से टूटा भारत सीधे आकर आज के तिबबत से टकराया और इस टकरा की वज़ा से हिमालय का निर्मान हुआ आज से लगभग 6.6 करोड साल पहले प्रिथवी के तरफ आज के माउंट एवरेस्ट से भी बड़ा लगभग 4.5 लाख करोड किलो जितना वज़निया उलका पिंड लगभग 80,000 किलो मीटर प्रतिकंटे की स्पीड से प्रिथवी के तरफ आ रहा था प्रिथवी की सताहक को छूते ही उसमें भयंकर आग लगी और वो जलते हुए सीधा प्रिथवी से टकराया इस टकराव से निकलने वाली उर्जा आज के 10 करोड परमानु बंप एक साथ फटने के बराबर थी जहां ये उर्का पिंड गीरा वहां के जानवर और पेड तुरंत भाब बनकर चल गए गिरते ही प्रिथवी पर पूरी तरह धूल फैलने लगी समुद्र में भयंकर बाढ़ाने लगी भुकंप और आग ने प्रिथवी को जलाना शुरू कर दिया कुछ ही घंटों में पूरी प्रिथवी के वातावरण में हानिकर्क गैस और धूल की वज़ा से प्रिथवी नर्क हो चुकी थी दैनोसोर्ज, घूटन, आग और भुक मरी से पूरी तरह विलुप्त हो गए इस वक्त हमारे पूरवज जमीन के अंदर रहा करते थे जिसके कारण वो इस विशाल प्रलय से बच गए प्रिथवी का वातावरण पूरी तरह से काला और अंधेरा हो चुका था जिससे धूप भी जमीन तक नहीं पहुँच पा रही थी प्रिथवी के पेड और जादा तर जानवर विलुप्त हो गए वातावरण में धोल और हानी कारग गैस के कारण प्रिथवी पर फिर से इस इड की वर्षा शुरू हो गई और फिर प्रिथवी ठंडी होकर बर्फ से ढग गई लेकिन इस बार प्रिथवी की बर्फ लाखों सालों तक नहीं जमी रही और 80-90,000 साल बाद ये बर्फ पिघलनी शुरू हो गई जैसे ही धर्ती पर वातावरन फिर से पहले जैसा होने लगा वैसे ही ये छोटे जीव जमीन से बाहराना शुरू हो गई उस वक्त प्रिथवी की बर्फ पिघलनी शुरू ही होई थी जिसके कारण एफरिका में घने ठंडे जंगल हुआ करते थे और इसी बीच ये जमीनी जीव बंदरों में परिवर्तित हुए मगर जैसे जैसे प्रिथवी गर्म होने लगी वैसे वैसे एफरिका की ये जंगल सुखने लगे जंगल की चीजें खाने वाले बंदरों को खाने की कमी होने लगी खाने की तलाश में इन बंदरों ने अपने पैरों पर चलना शुरू कर दिया जिससे उन्हें दूसरे जानवरों के शिकार करने में मदद मिलती थी धीरे धीरे बंदर एप्स यानि वानर में परिवर्थित हुए खाने की तलाश में ये एप्स प्रिथवी के दूसरे हिसों में फैलने लगे और धीरे धीरे उनके शरीर का रंग रूप वहां के मौसम के हिसाब से बदलता गया वक्त के साथ साथ हम आदिवाजी बने हमने हत्यारों से लेकर आग का अविश्कार किया हम धीरे-धीरे इंसान के रूप में विक्सित हुए हमने धर्म से लेकर परिवार, भाषा और संस्क्रिती का निर्माण किया और वक्त के साथ साथ हम विक्सित होते चले गए और आज हम इस प्रिथवी की सबसे विक्सित प्रजाती बन चुके हैं प्रित्वी को आज के जैसे बनने में लगभग 450 करोड साल का वक्त लगा है और हमें एक छोटे जमीन में रहने वाले जानवर से इनसान बनने में कई लाखों सालों का मगर हमने इन सो सालों में जितना प्रित्वी को गंदा और तबाह किया है उतना आज तक किसी भी प्रजाती ने नहीं किया होगा हम फिर से धर्ती को गर्न कर रहे हैं और कार्बन डाइकुसाइड की मात्रा बढ़ा रहे हैं वैग्यानिकों का मानना है कि प्रित्वी पर फिर से विशाल परिवर्तन होने वाला है भविश्य में प्रित्वी कैसी होगी जानेंगे हमारी अगली वीडियो में